नए जमाने के नेटोप मार्केटिंग बिजनस में आपको बेसिक स्टेप कुछ एडवांस लेवल के सीखने चाहिए और हर लीडर को इंडिपेंडेंडेंट बनाने के लिए आज के बेसिक स्टेप मैं बताने बाला हूँ बेसिक स्टेप कुछ अलग बेसिक स्टेप है इन पे आपको ध्यान रखना है और मैं आपको बताऊंगा कि छोटी-छोटी बात है आपको बड़े-बड़े लीडरों से पूछने की जुरत नहीं पड़ेगी आपको अपने लेबल में ग्रोथ करना है तो आपको इन बेसिक स्टेपों को जानना चाहिए वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है बहुत इंगेजिंग होने वाली है आपको पूरा फोकस होके जिस व्यक्ति को आप ये भेजिंगे न व्यक्ति इंडिपेंडेंट बनने के रा आपको प्लान दिखाना है धड़ा धड़ा आप बताईए ऐसे मतलब जिर जिर आपके मुझे निकलना चाहिए आपको मतलब रटा होना चाहिए आपका मार्केटिंग प्लान ये आपको सीखना है दूसरी चीज आपको सीखना है प्रोस्पेक्टिंग करना सीखिए आपकी लिस्त जब खतम हो जाती है, आगे और भी step है, आपको ये दोनों step से अनुमानी लगा लेना, कि बस ये तो मैं जानता हूँ, लेकिन आगे बहुत important step आने वाले हैं, कि company में कैसे बात करना है, क्या करना चाहिए, basic step कौन से करना चाहिए, online इसको कौन सा काम सीखना चाहिए, य ये सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, बसरते आपको ये वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा, तो prospecting करना आपको सीखना पड़ेगा, आपको independent बनने के लिए, marketing plan और prospecting सीखना पड़ेगा, क्योंकि list आपकी जब समाप्त हो जाएगी, तो market में जाके, हम नए लो आतियां हैं इसमें, कि list बनाना सार, ये list तो मैंने जब joining किया था, तब मैंने बनाया था, वो list की बात नहीं कर रहा हूँ, आपको prospect list तो बनाना ही है, साथ में क्या काम करना है, कल क्या काम करना है, सेमिनार में कितने लोग आएंगे, उसकी list, target कितने लोग achieve करना है, उसकी list आज की home meeting में कितने लोग आ सकते हैं, उसकी list, आपके active distributor की list, आपके active group की list, ये सब चीज़ें, ये सब list बनाने के अंडर में आती हैं, तो आपको list बनाना सीखना चाहिए, अलग अलग तरीके से list बनाएं, list बना के काम करेंगे, आपका काम कभी नहीं छूटेगा, तो ये list बनाना, अगली बात follow up करना सीखना पड़ेगा मुझे, कि मैं इस business में independent होना चाहता हूं, ठीक, मैं इस business में independent होना चाहता हूं, तो मुझे list बनाना, follow up करना, लोगों को मनाना, लोगों को convince करना एक skill है, कई लोग बोलती सर मैंने call लगाया था उसको, उसने बोला अभी रह लिए, आपको direct जाना चाहिए, घर में, वो मिलेगा, वो बैठाएगा आपको, बात करना चालू करिए, तो follow up करना, आपको सीखना पड़ेगा, सीखिए, follow up करना, आपको सीखना पड़ेगा, अगली चीज है, ID लगाना सीखना, नहां से एक अलग रूड में आपको वीडि सीखना चाहिए, फिर आप अपने वेक्तियों को ID लगाना सीखाईए, क्योंकि बड़े बड़े लेबल में जाने के बाद भी, आज मैंने देखा है कि उनको ID लगाना नहीं आता, ID जनरेट करना नहीं आता, ये सब चीजें उनको आता ही नहीं, और आपको नहीं आता तो आ independent यदि आप अपने लेडरों को बनाना चाहते हैं, तो business calculation करना सीखिए, आपको सीखना पड़ेगा कि business से पैसा कैसे आता है, किस line से कितना आएगा, कौन सा slab लगेगा, कितने percent यहां से आएगा, joining पे आएगा, कैसे पैसा आता है, हमारी company में किस तरीके से पैसा आता है, ये सीखना पड़ेगा, कि business का calculation कैसे करना, क्योंकि बड़े-बड़े label में मैंने देखा है, अप line को phone लगाते हैं, कि सर आज मेरा बहुत कम पैसा बना है, मैं कैसे कर पाऊंगा, तो इस तरीके की बातें आती है, तो आपको calculation करना सीखना पड़ेगा, अगली चीज, website चलाना सी सीखिए, आपकी company है, आप इसके independent business owner है, तो आपको इसकी website चलाना तो आना चाहिए न सर, यदि आप website नहीं चला पा रहे हैं, सही से उसका knowledge नहीं है, क्या-क्या website में upload है, कहां पर product के testimonial है, कहां पर company के legal document है, कहां पर product file है, वो सब चीज, website में उपलब्द रहती हैं, आपक चलाना सीखिए, और mobile application भी चलाना सीखिए, कई लोगों को mobile application चलाना नहीं आता, तो आपको independent बनना है, आपको इस business में आगे बढ़ना है, तो आपको mobile app चलाना सीखना चाहिए, और अगला step आपको ध्यान देना है, company में बात करना भी सीखिए, मैं company का distributor हूँ, applying बहुत best है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, company में direct बात कर सकता हूँ, मेरे ये query है, आप बताइए वहाँ पर, आपको वहाँ पर solution मिलेगा, तो कई लोग apply पर dependent रहते हैं, ये छोटी छोटी बात हैं, तो आपको अपनी company से बात करना आना चाहिए, क्योंकि यदि आप अपने business का कामान अपन company में email करना भी सिखिए, छोटी बात है, लेकिन बहुत प्रभावी है, apply भी आपको call करेगा, किसर मेरा थोड़ा कर दीजे, यदि उससे नहीं आता होगा, और धीरे धीरे आप उनकी नजरों में आगे बढ़ने लग जाएंगे, तो company में email करना सिखिए, अगली बात mobile number change करा न सिखिए, आपका mobile number यदि बंद हो गया है, गुम गया है, या group के किसी व्यक्ति का number disturb हो गया है, तो आप उसका number change कराईए, आपको ये basic step बता रहा हूँ, ये आपको आना चाहिए, वो तो list और marketing plan आपको तो already आना चाहिए, लेकिन ये भी आपको आना बहुत ज़्यादा इसके अलाबा भी basic step बहुत है, इसके अलाबा जो आप appliance से कराते हैं और appliance direct company से कराता है या लीडरों के माद्यम से कराता है, वो चीज़े भी आपको यहाँ पर सीखना चाहिए, छोड़े छोड़े step आपको सीखना है, तब जाके आप एक मजबूत लीडर और सांदार लीड या mobile application में मिलेगा, या website में मिलेगा, कहाँ चेक करते हैं, यह आपको देखना चाहिए, यह आपको पता भी होना चाहिए, तब ही जाके आप अपने group को बता पाएंगे, आप में मजबूती आएगी, आप में knowledge आएगा, तो यह सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए, और डीडी कितना देना पड़ेगा, सेप्टी कितना देना पड़ेगा, फोटो कौन सी देना पड़ेगा, कौन ब्यक्ति खोल सकता है, यह सब आपको ध्यान रखने की जुरत है, यदि आप independent leader बनना चाहते हैं, नए जमाने का network marketing business करना चाहते हैं, और कोई रास्ता नहीं है, त तो आपको यह सब चीजें ध्यान देनी की जुरत है, कि मुझे यह सारे basic step सीखना है, इसके अलाबा भी जो आपके मन में basic step आते हैं, उनकी list बनाईए, और उनमें काम करना चालू कर दीजे, और जो वेक्ति leader बनना चाहते हैं, उनको यह video बेजिए, कि पहले यह step आपको complete क करना पड़ेगा, तब जाके आप एक दमदार leader बन पाएंगे, तो आज के लिए तना ही मिलते हैं अगले वीडियो में, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.